हेलो गाइस, आज हम एक princess cut blouse ki cutting करना सीखेंगे। जो आप इमेज देख रहे हो इसको सेम टू सेम कटिंग करेंगे। जैसा आप देख रहे हो शोल्डर पे बैक किस तरह से आई है उस तरीके से जैकेट स्टाइल का हम कटिंग करके आपको दिखाएंगे किस तरह किया जाता है। तो ये मुझे भेजा है राजस्थान से, राजस्थान कोटा से सुनीता पारिख जी ने। उनके हिसाब से मैं ये कटिंग करके दिखा रहा हूँ, तो आप लोग भी देखो किस तरह ये कटिंग किया जाता है। बहुत ही आसान तरीका मैं बताने वाला हूँ, तो पूरा वीडियो आप लोग देखिए किस तरह किया जाता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक पेपर ले लेंगे और सीधा मार्किंग करेंगे। तो ये शोल्डर का मार्किंग है, इस तरह शोल्डर का मार्किंग लगा लेना है। उसके बाद हम लेंथ और डार्ट पॉइंट वगैरह सब लेंगे। तो सबसे पहले हम शोल्डर ही नाप लेते हैं। तो शोल्डर का मैम ने मुझे मेजरमेंट नहीं दिया है, 15 के हिसाब से मैं लगा रहा हूँ। तो आप देख लो कितना भी आपका शोल्डर होगा उस हिसाब से कर लेना। और यहाँ पे 1 इंच का डाउन करने के बजाय हम यहाँ पे सवा इंच का करेंगे। हमेशा हम 1 इंच का करते हैं। और यहाँ पे मैं 2.5 इंच का ले रहा हूँ ब्रॉडिंग, क्योंकि मुझे बैक से हाई रखना है इसलिए मैं कम लिया हूँ। तो इस तरीके से आपको सवा इंच का इस तरह से डाउन करना है। इस तरह का ब्लाउज हो तो इस तरह से डाउन ज़्यादा किया जाता है, तो ही अच्छी तरह से बैग में कौन अच्छी तरह बैठता है। तो इस तरह से देखिए किस तरह मैं कर रहा हूँ। और डार्ट पॉइंट नाइन अप पे मैंने गलत लगा दिया, मैं दूसरा मेजरमेंट देख लिया था। तो अभी देखिए यहाँ पे 10.5 पे मैंने लगाया, वो मैं गलती से दूसरा पेपर देख लिया था। और लेंथ हमारा 15 पे है, तो पहले वाला रॉन्ग है, ये राइट है। 10.5 पे डार्ट पॉइंट है और 15 इंच का लेंथ है। तो ये मैंने बराबर कर लिया। और इस तरह से लंबा निशान लगा लेंगे, नीचे का भी और वहाँ भी चेस्ट का भी, ठीक है, यानी फुल बस्ट का भी और वेस्ट का भी लगा लिया मैंने। अभी देखिए यहाँ पे आधा इंच माइनस करना है आपको, ज़्यादा नहीं करना है। यहाँ पे आधा इंच माइनस करेंगे तो बेहतर होगा, ज़्यादा करेंगे तो फिर वो बैग में जो हाई दिख रहा है अच्छी तरह से नहीं बैठेगा। तो इस तरह आधा इंच करना है और आधा इंच और यहाँ माइनस करना है क्रॉस फ्रंट पे, यानी 4 इंच के नीचे। तो इस तरह से करना है। 4 इंच पे लगाओ तो 4 इंच पे लगाना है, थोड़ा नीचे जाना है तो नीचे जा सकते हो, क्योंकि नीचे जाएंगे तो अच्छी तरह से थोड़ा ऊपर का जो पैट जैकेट जैसा आया है वो अच्छी तरह से उसमें जॉइंट जो है कवर हो जाएगा। तो इस तरह से मैं थोड़ा नीचे भी लगा लूँगा। तो आपको जहाँ चाहिए वहाँ लगा सकते हो, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है। मैं अपने हिसाब से बता दिया, दोनों जहाँ लगाना है लगा सकते हो। यहाँ पे अब फुल बस्ट का हम यहाँ पे सेंटर निकालेंगे। तो 37 है तो स-, पौने चार होता है, लेकिन यहाँ साढ़े तीन एक सूत पे मैंने लगाया है। और यहाँ पे पौना इंच और नीचे माइनस कर लिया है वेस्ट पे, यानी 3-4 माइनस कर लिया मैंने। तो इस तरह से माइनस करके इस तरह हल्का सा शेप दे देना है। ये तो ये शेप दे देंगे तो जब भी हम princess cut का ज्वाइंट करेंगे तो अच्छी तरह से स्ट्रेट आएगा, नहीं आएगा, अगर आप निकालते हो तो वहाँ पे गड्ढा हो जाएगा, यानी ऊपर की तरफ खींच लेगा तो अच्छा नहीं दिखाई देगा। और यहाँ शेप लगाना है आपको, जैसे भी लगाना है लगा सकते हो आप। स्केल से लगाओ, फ्रेंच करवा से लगाओ, हाथ से लगाओ, आपकी मर्जी है, जैसा भी लगाना है अच्छी तरह से लगा लेना है। और इस तरह से आपको यहाँ ऊपर का भी हम सीधा कर लेंगे, ठीक है। तो ये आर्मोल का है। तो इस तरीके से करके हम यहाँ पे हम आगे बढ़ेंगे किस तरह क्या करना है। तो इस तरह से हम लेंथ निकालेंगे आर्मोल का। तो सात सवा सात पे लगा लेना है, क्योंकि ये कम ज़्यादा लगा के आप चेक कर सकते हो कि बराबर आ रहा है कि नहीं है। तो इसके लिए मैं बता रहा हूँ, 7 पे लगाओ, पौने सात पे लगाओ, साढ़े सात पे लगाओ, कोई बात नहीं है। और अपर चेस्ट जितना 36 है तो 9 इंच पे लगा के आधा इंच मैंने बढ़ा लिया और यहाँ पौना इंच का मैंने डाट दे दिया। तो इस तरह से डाट दे देना है। और मैंने वेस्ट का डाट तीन इंच का दिया है, वैसे ढाई इंच का होता है मगर मैंने तीन इंच का दे दिया क्योंकि मेरे पास वेस्ट का मेजरमेंट नहीं है। अगर वेस्ट कम है तो तीन इंच का लगाना, अगर ज़्यादा है तो थोड़ा ढाई इंच का लगाना। तो आप अपने हिसाब से देख लेना आपका वेस्ट कितना है। वेस्ट का मेजरमेंट आपने नहीं दिया है मुझे, तो उस हिसाब से देख के कंपेयर कर लेना। जितना लेंथ है उधर उसके हिसाब से डेढ़ इंच या माइनस कर देना है। तो डेढ़ इंच माइनस करोगे तो अच्छी तरह से स्ट्रेट बैठेगा। जो भी ये साइड पैनल का जो पैनल कटिंग करेंगे तो उसका लेंथ साइड का होता है वो बराबर बैठेगा। इस तरह से वहाँ से माइनस करना है और यहाँ से लेके जितना वेस्ट रखना है आपको वहाँ निशान लगा लेना। तो मैं ऐसा जो भी लगा रहा हूँ थर्टी के हिसाब से लगा रहा हूँ, आपका कम ज़्यादा हो सकता है तो आप कम ज़्यादा होगा तो वहाँ पे कर लेना। और ढाई इंच का भी आप डाट दोगे नीचे का तो चलेगा, आर्मोल का डाट आप बढ़ा लोगे तो भी चलेगा, ठीक है। अगर आप लोग के आर्मोल में ज़्यादा झोल आता है तो आप यहाँ पे पौना इंच के बजाय एक सवा इंच का भी डाट मारोगे आर्मोल में चलेगा, कोई दिक्कत नहीं होता है। आर्मोल में थोड़ा ज़्यादा डाट मार के और साइड में नीचे उतार देंगे आर्मोल को तो अच्छी तरह से बैठेगा, आपके आर्मोल में झोल नहीं आएगा, वो अच्छी तरह से बैठेगा, साइड भी क्लीन आएगा। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। आर्मोल छोटा कटिंग मत किया करो। नाप के मैंने देखा बराबर है तो इस तरह से डन कर दिया मैंने। तो आपको चेक कर लेना है, आर्मोल छोटा नहीं होना चाहिए, ठीक है। आर्मोल छोटा होता है इसीलिए आर्मोल में झोल आते हैं। तो आप लोग देखो, अगर ये समझते हो कि हाँ बड़ा हो जाएगा तो भी आएगा गड़बड़, तो बड़ा रहेगा तो प्रॉब्लम नहीं आएगा, लेकिन क्या है कि बड़ा अगर आपको आता है तो शोल्डर दबा लेना है और वहाँ से एडजस्ट कर लेना है, तो इस तरह से हो जाता है। तो देखिए मैंने ये सब कट करके मार्किंग करके और शेप भी दे दिया प्रिंसेस कट का। तो इस तरीके से आपको अच्छा शेप निकालना है। जितना खूबसूरत शेप निकालोगे और जितना बेहतरीन कटिंग करोगे उतना ही क्लीन आपका ब्लाउज़ दिखाई देगा। तो स्टिचिंग में आपको बस सफाई का ध्यान देना है, कटिंग आप परफेक्ट कर लोगे तो आपका ब्लाउज जो है परफेक्ट ही बैठेगा। तो देखिए मैं ये नेक का निशान लगा के इस तरह कर दिया, नेक का भी मेजरमेंट मेरे पास नहीं है तो मैं ऐसे ही अंदाज से लगा के इस तरह से कर दिया पतला शोल्डर ऊपर। अब बाद में हम इसके ऊपर से ओवरलैप करेंगे, जो भी ऊपर का पार्ट है, जो जैकेट जैसा आप देख रहे हो थोड़ा सा आया है, मैं थोड़ा नीचे करके कटिंग करके आपको दिखा दूंगा। तो यहाँ से जाएगा तो देखिए मैं इस तरह से शेप लगा लूँगा। अगर नीचे तक चाहिए तो नीचे तक भी एकदम जा सकते हो, साइड तक नहीं जाना है तो ऊपर ख़त्म कर सकते हो, आपको मर्जी है जहाँ चाहिए वहाँ पे इसको एंड कर सकते हो, आपकी मर्जी है। यानी अपने हिसाब से डिज़ाइन को उन्नीस बीस इधर उधर करके चेंजिंग भी कर सकते हो, ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपको फोटो जैसा सेम देखना है तो इस तरह हाई करके बना सकते हो। तो ऐसा नहीं है जो फोटो आया उससे भी बेहतर आपको लगे कि कुछ चेंजिंग करके बेहतर बनता है तो बेहतर बना लिया करो, क्योंकि बेहतर बनाना ही अच्छा ही होता है कि जो आपको लगे कि ये यहाँ के बजाय यहाँ होगा तो ज़्यादा बेहतर लगेगा तो आप कर लिया करो, ऐसा कुछ नहीं होता। इसीलिए मैं जो है ये सब चेंजिंग कर करके सब मैं आइडिया लगा के अलग अलग कटिंग कर लेता हूँ, क्योंकि ऐसा नहीं है कि जिसने जो बना दिया उसी को हम लेके चलेंगे तो अच्छा होगा। अपना दिमाग लगा के हम उन्नीस बीस करके चेंज करके बना लेते हैं। इस तरह से देखिए मैंने नीचे का पार्ट को कॉपी कर लिया है और कॉपी करके इस तरह से कटिंग करके बैग में हम ज्वाइंट कर देंगे। तो एक पार्ट में भी बैग में ज्वाइंट करके करेंगे तो भी ये बैक से फ्रंट की तरफ आके अच्छी तरह से बैठेगा, बिना ज्वाइंट का शोल्डर हो जाएगा। यानी बैग में ही आप ज्वाइंट करके कटिंग कर दोगे तो आपके ऊपर जो शोल्डर पे ज्वाइंट होता है वो भी नहीं आएगा और परफेक्ट दिखाई देगा। तो मैं कैसे करना है मैं अभी रख के कटिंग करके आपको दिखा देता हूँ।
तो इस तरीके से कर लेना है और इसको कटिंग कर लेना है। तो मैं ऊपर शोल्डर पे थोड़ा मार्जिन इस पर छोड़ देता हूँ ताकि चिपकाने के लिए हमको काम आ जाएगा, बैग में चिपकाने के लिए। तो देखिए एक सूत का मैंने छोड़ दिया है और वो चिपकाने के लिए छोड़ा है, बाकी कोई मकसद नहीं है, ठीक है। और नहीं चाहिए उस तरह से तो आप अलग अलग करके फ्रंट में ये जमा के और कर सकते हो। तो गला आपको नीचे वाला अलग बनाना है और ये पार्ट जो आपने देखा इसको बैक के साथ ज्वाइंट करके बनाना है। तो क्या है, एक साथ में आएगा, जैकेट जैसा आएगा। तो ये शोल्डर पहले ज्वाइंट मार लेना है बैक वाले पार्ट को, जो अभी मैंने वो फ्लैप जैसा जो कटिंग किया जैकेट जैसा, उसको पहले बैग में ज्वाइंट करके उसके बाद में आप उसको गले को बनाना है और उसके बाद इसके फ्रंट के ऊपर रख देना है, तो अच्छी तरह से हो जाएगा। तो स्टिचिंग का भी मैंने टिप्स दे दिया आपको, किस तरह करोगे तो बेहतरीन बनेगा। तो दो ऑप्शन है इसमें, तो दो, दोनों ऑप्शन को आप इस्तेमाल कर सकते हो, जो चाहिए वो कर सकते हो। तो इस तरीके से कटिंग कर लेंगे, इस तरह डाट क्लोज करेंगे करके और ऊपर का पार्ट में रख के दिखाता हूँ कि किस तरह से आएगा। तो उस तरह से करके हमको बराबर कर लेना है। तो आर्मोल वगैरह हम क्लीन कर लेंगे, इस तरह रखेंगे तो ये बराबर दिखेगा, ठीक है। तो इस तरीके से बैक से फ्रंट में इस तरह से आएगा। तो आप बैक में ज्वाइंट करोगे तो भी ऐसा आएगा और सिर्फ इस पर ज्वाइंट करोगे तो भी ऐसा आएगा। वो आपको किस तरह करना है आप देख लेना। तो देखिए आर्मोल मैंने क्लीन कर लिया। तो ये मेरे तरीके जो हैं बहुत अलग अलग होते हैं, तो मैं ऐसा तरीका आप लोग को बताता हूँ जो आप लोग बिल्कुल आसानी से कटिंग कर सको, कोई दिक्कत महसूस ना हो। तो देखिए मैं princess cut में ही सब आप लोग को बता रहा हूँ, क्योंकि princess cut आप कटिंग करना जान जाओगे तो कोई भी डिज़ाइन हो, कुछ भी हो, आसानी से कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि जितने ब्लाउज़ हैं उस तरह का कटिंग हो, उस तरह का कटिंग भी हो सकता है, लेकिन इजी तरीका मैं ये बताता हूँ कि जो भी आपको आता है, डाट्स वाला आता है या princess cut आता है, उसी को किस तरह से बनाया जा सकता है आसानी से। तो मैं आसान तरीका इसलिए आप लोगों को बताता रहता हूँ। तो देखिए इस तरह आएगा और बराबर बैक से फ्रंट की तरफ थोड़ा फोल्ड होगा, क्योंकि बैक हम थोड़ा लंबा कटिंग करेंगे, यानी आधा इंच के करीब, पाव इंच के करीब लंबा कटिंग करेंगे। तो जब वो पहनने पे बैक का पार्ट आगे की तरफ हल्का सा आएगा तो ही अच्छी तरह बैठेगा। अगर नहीं बराबर पे काट दोगे तो बैक की तरफ भाग भाग के जाएगा फ्रंट, यानी कि वहाँ पे बराबर नहीं बैठेगा, गले में अड़चन देगा, यानी कि अच्छी तरह से नहीं बैठेगा, ठीक है। और आर्मोल ऊपर की तरफ खींचेगा तो झोल आ सकता है। तो इस तरीके से देखिए मैंने बराबर पे पेपर रख लिया है, एकदम ही बराबर रखा है जैसे मैंने कटिंग किया था उसी तरह से एकदम सेम रख लिया है, यानी कि डाट वगैरह जितने पे निकाला था पौना इंच पे जो भी है उस तरह से मैंने कर लिया है। इस तरह शोल्डर मैंने थोड़ा ऊपर की तरफ बढ़ा लिया। इस तरह जितना हमारा शोल्डर है उतना ही मेजरमेंट लेना है, यहाँ पे ज़रा भी कम नहीं करना है, क्योंकि अगर कम कर देते हो तो शोल्डर शॉर्ट हो जाएगा, प्रॉब्लम होगा। जो मैंने अपर चेस्ट का मेजर किया था यानी कि नाइन इंच पे, वहीं पे निशान लगाना है, बैग वहीं से कटेगा, आगे से नहीं कटेगा। जो मैंने आधा इंच बढ़ाया था वहाँ से नहीं कटेगा, जो हमने फिक्स रखा था अपर चेस्ट का उतने पे कटेगा। तो ये उम्र मैंने शोल्डर का मार्किंग किया, लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम ब्रॉड कटिंग करने वाले हैं बैग में। तो इस तरह से हमको साइड को बराबर कर लेना है, जहाँ पे लेंथ आता है वही निशान लगा देना है। तो इस तरह निशान लगाएंगे तो लेंथ यहीं पे निकलेगा, ये लेंथ हमारा हो गया।
तो ये क्या दोनों साइड बराबर होगा तो ही अच्छी तरह से बैठेगा। बैक का लेंथ ऑटोमेटिक जितना चाहिए उतना आ जाता है। इस तरह जो भी वेस्ट आपका इस तरह रख के पौना इंच रख लेना है, एक इंच भी रखोगे चलेगा, पौना इंच भी रखोगे तो चलेगा, यानी कि थ्री फोर इंच, ठीक है। तो इस तरह से कर लो। तो इस तरह से शेप लगा दिया मैंने साइड का। अब हम क्या करेंगे कि ऊपर जो है गला वगैरह चेक कर लेंगे, यहाँ पे सीधा कर लेंगे और डार्ट भी लगाएंगे नीचे, तो एक्स्ट्रा हम मार लेंगे। लेकिन अभी पहले हम इधर आर्मोल कर लेते हैं। तो आर्मोल को इस तरह शेप देना है, थोड़ा अंदर झुका के करना है अंदर की तरफ, ठीक है। एकदम स्ट्रेट लेके आओगे तो बाहर की तरफ निकलेगा, जब शोल्डर ज्वाइन करोगे तो स्ट्रेट नहीं आएगा, वो गड़बड़ दिखेगा, ठीक है। तो इस तरह से देखो मैं रखा और इस तरह को बराबर करके और जितना हमारे ये शोल्डर का ब्रॉडिंग है वही निशान लगाना है। तो शोल्डर का ब्रॉडिंग इस तरह निकालेंगे तो बराबर एकदम निकल जाएगा बैक का जितना चाहिए, तभी हम ज्वाइंट करेंगे तो बराबर आएगा, शोल्डर से हम ज्वाइंट कर पाएंगे, ठीक है। छोटा बड़ा यहाँ बिल्कुल नहीं करना है, बैक की चौड़ाई उतना ही निकलेगी जितना फ्रंट का वो मैंने अलग से टुकड़ा कटिंग किया है उसके बराबर में, ठीक है। और यहाँ पे नेक दे देना है, छोटा सा ही देना है, एक इंच का दोगे तो अच्छी तरह से बैठेगा जैसा इमेज दिख रहा है वैसा। और उसके नीचे आपको कोई डिजाइन करना है तो कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। अगर हाई, अगर थोड़ा और लो चाहिए तो कर सकते हो, लेकिन ये ज़्यादा एकदम क्लोज है नेक के, तो इसलिए जो है ये अच्छी तरह से नहीं बैठेगा अगर ज़्यादा लो करोगे तो। तो फ्रंट का मैंने ढाई इंच ब्रॉडिंग रखा था, ये ऑटोमेटिक तीन इंच हो गया, क्योंकि आधा इंच भाग गया है, क्योंकि आधा इंच मैंने फ्रंट शॉर्ट कटिंग किया था। तो आप ये सोचोगे ढाई इंच मैंने कटिंग किया तो ढाई इंच आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा। ये बैक फ्रंट टाइट करने के लिए हम इस तरह से फ्रंट को शॉर्ट करते हैं कि फ्रंट का गला बिल्कुल टाइट रहे, तो इसलिए हम शॉर्ट कटिंग करते हैं। लेकिन बैक का कटिंग शॉर्ट नहीं करते हैं। अगर शॉर्ट हम कटिंग कर देंगे तो अच्छी तरह से नहीं बैठेगा, वो गड़बड़ हो जाएगा, शॉर्ट हो जाएगा बैक। तो इस तरह से गला ब्रॉड हो जाता है। जब हम शोल्डर इसको बराबर करते हैं, फ्रंट को कम करते हैं और बैक को बराबर करते हैं, तो ये जो है बैक का गला थोड़ा ब्रॉड हो जाता है, तभी ये अच्छी तरह बैठता है। आप कभी भी देखना, डमी वगैरह देख लो, आप अपने आप को देख लो, आपका भी जो आगे का नेक होगा या, या गला होगा वो पीछे का गला बड़ा होगा, आगे का शॉर्ट होगा। तो आप चेक कर लेना अपने बॉडी को भी देख के, ऐसा कुछ नहीं है। तो इस तरह से होता है, तभी मैं बता रहा हूँ आप लोग को। तो इस तरह का कटिंग करोगे तो परफेक्ट आएगा। अब मैंने डार्ट को इस तरह क्लोज करके कटिंग कर लिया, बराबर कर लिया। अब यहाँ पे आप चिपका के और यहाँ पे एक साथ में बैक कटिंग कर सकते हो। तो देखिए मैं इस तरह से गम से लगा ले रहा हूँ और इस तरह से रख के एक पार्ट में जब आप कटिंग करोगे तो भी हो जाएगा, कोई इसमें दिक्कत नहीं होगा। यानी कि इस तरह करके अगर एक ही पार्ट में कटिंग करोगे तो क्या होगा कि आपको ये एक्स्ट्रा नहीं कटिंग करना पड़ेगा और फ्रंट पे इस तरह से ओवरलैपिंग करके आप बिठा सकते हो, तो एकदम ही अच्छी तरीके से बैठ जाएगा, ठीक है। तो ये भी एक तरीका है कटिंग करने का कि आपको ज्वाइंट अगर शोल्डर पे नहीं दिखाना है तो इस तरह आप कर सकते हो, और नहीं अगर इस तरह करना है तो फ्रंट में ये पार्ट को अभी मैं दिखाऊंगा किस तरह करके आप करोगे तो हो जाएगा। तो ये तरीके बताना ज़रूरी है ताकि आप लोग को कन्फ्यूजन ना हो कि किस तरह से स्टिचिंग करके किया जाएगा, क्योंकि मैं बहुत बार स्टिचिंग करके नहीं दिखाता हूँ तो आप लोग को लगता है कटिंग तो बता रहे, स्टिचिंग कैसे होगा हमको तो पता ही नहीं है। तो पता इसलिए मैं बता दे रहा हूँ कि आप लोग जो अगर जानकार हो तो तुरंत पकड़ लोगे, आपको ज़रूरत ही नहीं है बताने का, लेकिन बहुत लोग को जानकारी नहीं होता है तो इसलिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये देखिए मैंने इस तरह का एक नेक अलग कटिंग कर लिया। अगर नॉर्मल चाहिए, अगर बैग में ओपनिंग नहीं चाहिए तो उस तरह कर सकते हो, नहीं तो इस तरह आप डिजाइन कर सकते हो। तो ये देखिए इस तरह रख के और ऐसे मैं आगे की तरफ झुका के दिखाता हूँ किस तरह ये झुकेगा। तो आपको जब इस तरह का अगर बंद रखना है तो ये शोल्डर को ख़त्म करके आर्मोल में ख़त्म कर देना है और आर्मोल में फिट हो जाएगा। आपको सिर्फ यहाँ पे आर्मोल में अटैच कर देना है इस पार्ट को, ऑटोमेटिक हो जाएगा। इसमें शोल्डर मारने की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा, आपको आर्मोल में इस तरह से अटैच करके स्लीव चढ़ा देना है। मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोग के समझ में आ रहा होगा, जो मैं बोल रहा हूँ आप लोग को समझ में आता होगा, ठीक है। क्योंकि ये आर्मोल में ही सिर्फ जो है इस तरह फिट कर देना है। तो आर्मोल में फिट करके और साइड मार के चढ़ा देंगे तो आर्मोल ऑटोमेटिक जो है आपको जो है गला अलग अलग बनाना है। जो मैंने बैक का अटैच कर दिया वो अलग और ये फ्रंट का अलग बना के इस तरह से फिट कर दोगे तो ओवरलैपिंग जैकेट जैसा दिखेगा, आपको एकदम ही अलग लुक दिखाई देगा, ठीक है। तो इस तरह बना सकते हो। अगर उस तरह नहीं बनाना है तो इस तरह क्या करो कि फ्रंट के अंदर यहाँ पे आप जमा दो पहले ही आर्मोल के अंदर डाट वगैरह मारने के बाद में, यानी princess cut बनाने के बाद में आप इस तरह से शोल्डर पे ज्वाइन कर दो ये गला बनाने के बाद में, ठीक है। तो ये गले अलग अलग बनेंगे, नीचे वाले अलग और ऊपर वाले अलग। तो ये ऊपर वाला जब बनाओगे तो बैग में ज्वाइन करके ही करना, ऐसे मत बनाना, बैग में पहले ज्वाइन करना तो अच्छी तरह से क्लीन आएगा, यानी नीट आएगा एकदम। अब मैं आस्तीन की कटिंग करके आपको दिखा देता हूँ कि आस्तीन जो भी रखना है, छोटा बड़ा जो भी रखना है, और इस तरह से आपको पट्टी का माइनस कर लेना है, जो भी आप नीचे पट्टी लगा रहे हो गैदरिंग के लिए, तो इस तरह से कर लेना है। और दो इंच जो ढाई इंच तीन इंच जितना भी बढ़ाना है ऊपर बढ़ा सकते हो। ये गैदरिंग के ऊपर होता है, कम गैदर चाहिए तो कम बढ़ाना पड़ता है, ज़्यादा चाहिए तो ज़्यादा बढ़ाना पड़ता है। इस तरह से हमारा ओरिजिनल जिस तरह हम आस्तीन काट काटते हैं तो उसी तरह कटना है। तो जो भी हमारा बाइसेप होता है उतना ही लेना है, अगर फिटिंग चाहिए तो, नहीं तो लूज चाहिए तो आप बढ़ा के आर्मोल ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे जो भी हमारा बॉटम है उससे बढ़ा के गैदरिंग जितना लगाना है उतना पे कर सकते हो। और इस तरह से शेप दे दोगे तो ये ओरिजिनल है, इसकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन लगा के दिखा रहा हूँ कि इस तरह ओरिजिनल स्लीव हमारा होता है। अब गैदरिंग जितना भी देना है उतना ऊपर से इस तरह शेप दे दोगे तो आपका गैदरिंग ऊपर बन जाएगा। तो जितना कपड़ा एक्स्ट्रा होगा वो गैदर हो जाएगा। तो आपको जितना चाहिए उस हिसाब से ऊपर बढ़ा के आप कर लेना। तो यहाँ पे सेंटर में गैदर मारना और नीचे इस तरह गैदर नीचे मारना और नीचे बढ़ता हुआ लगाना है पट्टी, जितनी भी चौड़ी चाहिए लगा सकते हो आपको लेंथ के हिसाब से, तो ये बराबर हो जाएगा। तो इस तरह कटिंग कर लेंगे। तो मेरा ये कटिंग कटिंग करने का तरीका, ये आइडिया पसंद आया है तो मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और दोस्तों में शेयर ज़रूर करो। तो देखिए किस तरह मैंने कटिंग कर लिया, तो इस तरह हो जाएगा। मैंने सिंगल ही कटिंग किया, फोल्ड करके नहीं किया है, इसीलिए मैं इसका ताल निकाल के नहीं दिखाने वाला हूँ आपको। मैंने ऐसे ही पेपर पे छोटा सा कटिंग करके आपको दिखा दिया। वैसे आप लोग को तो ये इसलिए जाता ही है कटिंग करने। तो इस तरह से करके इसमें भी ताल थोड़ा निकाल देंगे हम, हल्का सा इस तरह से निकाल देंगे तो अच्छी तरह से ये चिपक के बैठेगा। ये भी फिटिंग वाला बनता है, ऐसा नहीं है कि गेदर मारेंगे तो लूज लूज होगा। इसका भी बाइसेप अगर लिए रहोगे तो जितना बाइसेप है उतना ही बना सकते हो। इसमें ऐसा नहीं है कि टाइट फिटिंग नहीं होता है, लूज लूज होता है। तो इसमें भी वो मैंने तरीका बताया कि जितना बाइसेप है उतने पे लोगे तो टाइट हो जाएगा। अगर आप बढ़ा के लोगे, ज़्यादा गैदरिंग करना है, अगर गैदरिंग ये जो नीचे का है गेदर है उसको बढ़ाते हुए जाओगे तो आपका लूज होते चला जाएगा। तो आपके ऊपर है, जिस तरह का चाहिए आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं जो भी आप लोग को कटिंग सिखाता हूँ दिल से सिखाता हूँ, आप लोग इस पर गौर करो और सीखो। मेरा यही मकसद है कि आप लोग सीख जाओ। तो चलिए वीडियो एंड करते हैं। अल्लाह हाफिज़।